इतरबाद गैंगरेप और मडर केस की चारो आरोपी सुक्रवार सुबह पुलिस मुटभेड में मारे गए बताया जा रहा है कि पुलिस चारो आरोपियों को लेकर सीन रिक्रियेट करने गटना इस्तल ले गई थी जहां उन्होंने भाड़ने की कोसिस की इसके बाद पुलिस न मुटभेड में चारो आरोपियों को मार गिराया इन चारो आरोपियों ने 27 और 28 नॉम्बर के दर्मियान रात को पसुची कित्सक के साथ गैंग रेप की वारदात को अंजाम दिया था बता दें कि हैवानियत भरे इस कांड के बाद से देश भर में उबाल था और चारों को फासी दिये जाने की मांग उठ रही थी इस मामले पर पीडिता के पिता ने सरकार को बदाई देते हुए कहा कि उनकी बेटी के आत्मा को सांते मिलेगी और वहीं एनकाउंटर के बाद तेलांगना के कानून मंत्री इंद्रकराण रेडि ने भी कहा कि कानूनी प्रक्रिया से पहले ही भगवान ने आरोपियों को सजा देगी है उन्होंने कहा आरोपियों ने भागनी की कोसिस की थी तो मार गिराया गया इससे हैदराबाद समिट पूरे देश में खुसी है पीडिता के परिवार के साथ साथ सोचल मीडिया पर भी लोग खुस होते वे दिखाई दिये और हैदराबाद पुलीस को भी धन्यवाद दिया जा रहा है आपको बता दें कि ये अगटना 27 नॉम्बर की रात की है 24 साल के जानवरों के डॉक्टर को इन दरिंदों ने अपने हैवानियत का सिकार बनाया था पुलीस जांच में पता चला कि आरूपियों ने वारदात को अंजाम देने के लिए साजिस के तहत महिला डॉक्टर की स्कूटी पंचर की थी ताकि वे महिले डॉक्टर को अपने जाल में फसा कर बारदात को अंजाम दे सकें चारों आरूपियों ने डॉक्टर के साथ बारी बारी से दरिंदगी की और गला दबाकर हत्या कर दी और यही नहीं उंदरिंदों ने हत्या के बाद सब को ट्रक में रखकर टोल बूट से करी 25 किलोमीटर दूर एक ओवर ब्रिज के नीचे फैंक दिया और फिर पैट्रोल डीजल छिड़कर आग के हवाले कर दिया सुबह एक दूट बेशने वाले ने जलेवे सब को देखकर पुलिस को सूचना दी जिसके बाद इस हैवानियत के बारे में पता चला यूरो रिपोर्ट बीएच बीसी नीज चैनल साथी रोस के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाए बेल आइकन साथी हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कॉमेंट करके बताए और वीडियोस को लाइक और शेर करना बिलकुल न भूले